नमस्कार, मैं रजनीश हूँ और मैं अभी Kathmandu में हूँ और मैं एक जिस जिस शख्सियत के साथ हूँ उनकी पहचान भारत के लिए भी, नेपाल के लिए भी आ, शायद आपने कभी नहीं सुना होगा। उनका नाम है टेगबहादुर पाठक और ये नेपाल के हैं, लेकिन ये भारतीय फ़ौज में रहे। भारतीय फ़ौज में उन्नीस सौ चौंसठ में गए, चौंसठ में भर्ती हुए, सिक्सटी सेवन में भर्ती हुए और लगभग सात साल तक ये भारतीय फ़ौज में रहे। इन्होंने भारत पाकिस्तान पाकिस्तान ने जब इंडिया पे अटैक किया सेवेंटी वन में, तो भारत की तरफ से इन्होंने जंग भी लड़ी। उसके बाद ये नेपाल में जब मोनार्की के खिलाफ जब एक युद्ध की शुरुआत हुई, एक आंदोलन की शुरुआत हुई, तो इस आंदोलन में भी टेगबहादुर पाठक की बड़ी भूमिका रही। इन्होंने ट्रेनिंग दी, भारतीय फ़ौज में जो इन्हें तालीम हासिल हुई थी उस तालीम का इन्होंने इस्तेमाल किया और यहाँ के जितने भी जो आंदोलन चला रहे थे मोनार्की के खिलाफ, उनको इन्होंने हथियार चलाने की ट्रेनिंग दी। और उस ट्रेनिंग में मतलब केवल आम लोग ही शामिल नहीं थे, वैसे लोग शामिल थे जो उस आंदोलन को लीड कर रहे थे, जिसमें कि प्रचंड भी शामिल थे और इन्होंने प्रचंड को भी हथियार चलाने की गुरिल्ला वॉर की ट्रेनिंग दी। उन्नीस सौ सड़सठ में भारतीय फ़ौज को ज्वाइन किए। भारतीय फ़ौज ज्वाइन करने की भी कहानी बहुत दिलचस्प है। आप अचानक से गोरखपुर चले गए। गोरखपुर में एक नेपाल के थे जो कि आप बता रहे थे कि कुछ ऑफिसर थे।
धन्यवाद रजनीश जी। हाँ, वो ऑनरी कैप्टन थे बम बहादुर गुरुंग जी, वो पोखरा के थे, नेपाल के पोखरा पोखरा के। तो उनके साथ मेरा मुलाकात हुआ गोरखपुर के कैंप में। तो उनके साथ मैंने अपना भारतीय आर्मी में ज्वाइन होने के लिए उनको कहा। उन्होंने मेरे प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया। उस टाइम वैकेंसी नहीं थी, तो अपने सीनियर जो ऑफिसर है उनके साथ बात करके, अब पता नहीं उनको क्या आ, मेरे को कैसा लगा, फिर उन्होंने बहुत हेल्प करके भारतीय आर्मी में आ, मैं गोरखपुर में मैं ज्वाइन किया।
तो सेवेंटी वन की जब जंग ख़त्म हो गई तो फिर आप उस वक्त कितने साल, बीस साल के रहे होंगे या इक्कीस साल के?
आ, उसमें सेवेंटी वन सात मैं बाईस साल के करीब, हाँ बाईस साल के करीब था।
बाईस साल के।
हाँ
तो बाईस साल का एक नेपाली युवक एक मुल्क के लिए लड़ाई लड़ रहा था जहाँ के लोग फ़ौज में जाते हैं, तो आपको क्या कभी ऐसा एहसास होता था कि हम अपने मुल्क की लड़ाई नहीं लड़ रहे हैं, हम दूसरे मुल्क की लड़ाई लड़ रहे हैं, ऐसा कभी लगा?
हाँ हाँ, नहीं ऐसा नहीं है। फिर भी अब अब हम ये जो शर्तें हैं सब मान के हमने उसी तरह से शपथ ग्रहण करके आए हैं। तो इंडियन आर्मी में है तो पाकिस्तान के साथ लड़ाई है, बेशक पाकिस्तान के साथ हमारा दुश्मनी तो नहीं है, ठीक है ना, फिर भी अब हिंदुस्तान में भारत के जो सैनिक होने के नाते हमें अपना जीवन का जो न्यौछावर भी करना पड़े, हमें लड़ना चाहिए। ऐसी कोई कर्तव्य बनता था, ठीक है ना।
हम्म।
इस इसी तरह का हमें क्या है कि तालीम मिलता था, इसी तरह का हमारा प्रशिक्षण मिलता था कि नेपाली काफ़ी बहादुर है, काफ़ी इनका वीर गाथा ऐसा हिस्ट्री है।
ठीक, आप बता रहे थे कि जब पाकिस्तान से जब जंग शुरू हो गई थी तो आप लोग भी रात में सरहद पार कर गए और आपके पास भी ग्रेनेड थे, हथियार थे, आपने भी, आप बताइए पाकिस्तानी सेना की बहुत सारी लाशें गिरी हुई थी।
हाँ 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 गिरने हम्म हम्म वो तो हमारी जो ब्रिगेड हेडक्वार्टर से जो मोटार्स का जो जितनी ज़बरदस्त जो फायरिंग हुआ था, बम्बार्ड हुआ था, उससे भी काफ़ी हताहत हुआ था। और हमारे हमारी जो पिकेट थी अंदर से भी काफ़ी जो अच्छे ऑटोमेटिक हथियार से उनके ऊपर भी काफ़ी फायर, क्योंकि अटैक में आ रहे थे ना, तो जो ओपनली जो आते हैं उनका तो ज़्यादा क्षति हो गई होगा।
हम्म।
तो पाकिस्तानी लाशें कोई तार में लटका हुआ था, किसी का सर था, किसी का धड़, किसी का हाथ, ऐसा दिखने से ऐसा होता है तो अभी बता नहीं सकते ऐसे जो रियल जो घटना है ना, तो किन शब्दों से उसको व्याख्या करें, ऐसा होता है, वो छेद विच्छेद होता था, दिखाई देता था, ठीक है ना।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो इसमें तो फिर क्या दुश्मन को ज़्यादा नुकसान होने से तो हमारे को
तो 22 साल के एक फौजी को, सैनिक को डर नहीं लग रहा था कि उनको भी?
नहीं लग रहा था डर, बिल्कुल डर नहीं था, डर नहीं था। हमने किसी भी हालत में हमारे ऊपर जितने हमला, चाहे उस टाइम तो ऐसा सोच रहे फ्रंट साइड से उनका हमला आ रहा था, हो सकता है राइट फ्लैंक से आ जाए, लेफ्ट से आ जाए, उसके लिए भी हमारी तैयारी थी, उसको अंदर आने ही नहीं देना है, बाहर ही उनको ख़त्म कर देना है, ऐसा है। वो अटैक उनका सफल नहीं हुआ, उनका काफ़ी नुकसान, हमें गोली वोली नहीं लगी, नहीं लगी।
तो आपको गोली वोली नहीं लगी उस दौरान?
हमारे जो साथी थे एक शायद शहादत हो गई। उसके बाद मैं थोड़ा दिल्ली के तरफ सीएल में आया, केजल छुट्टी में आया, तो दिल्ली में हमारे भाई ने किसी मीटिंग में मेरे को लेके गया, तो मीटिंग मैंने अटेंड किया, तो वहाँ पर कोई क्लास प्रशिक्षण चल रही थी, राजनीतिक वैचारिक चल रही थी, तो वहाँ से मैं प्रभावित हुआ, ठीक है ना, कम्युनिस्ट आंदोलन से हाँ मैं प्रभावित हुआ।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
उसके बाद मेरे मन में ऐसा तरंग पैदा हुआ कि टेक बहादुर आप ये आर्मी छोड़ो, ठीक है ना, आपने जो सेवा करना था है ना, आप आर्मी में आ गए, आपको एक हॉबी था कि आर्मी में मैं भर्ती हो जाऊँ, वो आपका पूरा हो गया, युद्ध भी लड़ा, हाँ तो आर्मी का पूरा आपको अनुभव भी है, इसलिए अगर सर्विस ही करना है तो सिविल सर्विस करके लोगों की कुछ सेवा कर लो, अपने देश के लिए कुछ काम करो, इसलिए छोड़ना चाहिए करके मन पे ऐसा हुआ।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
उसके बाद मैंने आर्मी, उसके बाद ये लड़ाई ख़त्म होने के बाद तो आर्मी लखनऊ में आ गई।
हम्म।
लखनऊ आने के बाद मैंने बटालियन में मैंने अपने रिजाइन के लिए रिटर्न में दे दिया उनको।
हम्म
उसके बाद एक साल के बाद मेरे को डिस्चार्ज मिली और उसके बाद मैं नेपाल आया।
हम्म।
नेपाल आने के बाद आ, मैंने थोड़ा सा आ, पार्टियों की मुहिम कहाँ कहाँ चल रहा है क्या है, इसके लिए मैंने ढूंढता एक डेढ़ साल ऐसा लगा ली लगा लिया, पता नहीं लगा। फिर मैं वापस दिल्ली चला गया। दिल्ली के बाद मैं जलंधर चला गया। जलंधर चलने के बाद 1977 में आ, एक संस्था का नाम है अखिल भारत नेपाली समाज, आ, वो संस्था वहाँ हमने स्टाब्लिश किया।
ये 1979 में अखिल भारत नेपाली एकता समाज का एक जनवादी प्रगतिशील संगठन इंडिया में स्थापना हुआ, ठीक है ना।
हम्म हम्म
तो बाद में मैं वो संगठन में आबद्ध हुआ, ठीक है।
हम्म हम्म।
तो आबद्ध होने के बाद अब हमने संगठन करने लग गया इंडिया, ऑल इंडिया में, अथवा पंजाब में, हरियाणा, हिमाचल, सारे स्टेट में, उत्तर प्रदेश, पूर्व उत्तर भारत, ठीक है ना, मध्य भारत में, सारे में हमने संगठन का निर्माण करने शुरू कर दिया। काफ़ी मेरा ख्याल में डेढ़ सौ से ज़्यादा शहरों में हमारा संगठन को हमने विस्तार विस्तार किया, इतनी ज़बरदस्त थी।
विस्तार दिया। हम्म हम्म।
तो ये नहीं कि नेपालियों के बीच में ही संगठन बनाना ही नहीं था, हमारा भारतीय जो जनता है उनके साथ भी हम क्या चाहते हैं, हमारा उद्देश्य क्या है, हमारा लक्ष्य क्या है, हाँ उनको भी कन्विंस करना है कि आप लोग गणतांत्रिक एक, हाँ गणतांत्रिक मुल्क में आप रहते हैं, आपने इतना, आप मेरा ख्याल में 200 साल अंग्रेज़ों के अंडर रहे, अब मेरे ख्याल 800 साल जो है ना अब ये दूसरी मुस्लिमों के अंडर अंडर रहे हैं, हज़ार साल तक आपने इतना स्ट्रगल करके फोर्टी सेवन में आपने जो आज़ादी हासिल की है, गणतंत्र हासिल की है, हाँ वो आज़ादी नेपाल में चाहिए।
उनको भी कन्विंस करना था। क्यों आपको मदद करनी चाहिए? हम्म। वो आज़ादी मुझे भी चाहिए।
नेपाल में निरंकुश पंचायती व्यवस्था है, इसको हम ख़त्म करना चाहते हैं, सफाई करना।
पच्चीस साल में आपको इतनी समझदारी कैसे आ गई इतनी?
मेरे को वहीं पर जो मैंने क्लास प्रशिक्षण मुझे मिली, कुछ लिटरेचर वगैरह मैंने अध्ययन करने लगा, है ना। दिल्ली के अब गाजियाबाद में कुछ एमबीसी के आसपास भी मैं इधर Kathmandu में आया, कुछ किताबें भी मैंने अध्ययन करने लगी, है ना। तो किताबें भी उसका वो ऐसा खुला नहीं मिलता था, छुप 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 के मिलता था, ठीक है ना।
हम्म।
तो इसे अध्ययन करने के बाद क्या है कि नेपाल के लिए कुछ करना है, और नेपाल में ऐसी पार्टियां भी है जो मेरा अभी कांटेक्ट में तो नहीं है, दिल्ली में है, पुष्पालाल जी का और तुलसीलाल अहमद जी का इनका संगठन है, ठीक है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
उनके माध्यम से क्या है इस संगठन में मैं आबद्ध हुआ, बाद में ये एकता समाज में मैं आबद्ध हुआ।
हम्म।
तो
उसी दौरान पॉलिटिकल ट्रेनिंग।
हाँ पॉलिटिकल ट्रेनिंग भी हो गई, तो संगठन भी हमने निर्माण करते गए। तो इसी दौरान आ, आ, ये पार्टी के कार्यक्रम में जब नेपाल में मैं आता जाता था, कहीं हमारी सांस्कृतिक अभियान का नेतृत्व करके भी नेपाल के काफ़ी जिलों में, मध्य पश्चिम पहाड़ी भेगों में हमने कार्यक्रम भी संचालन किया है।
हम्म। हम्म।
इससे पता लग गया काफ़ी नेपाल के लिए।
हम्म।
तो उसके बाद आ, पार्टी के प्रोग्राम में आने के बाद हम काफ़ी प्रशिक्षित भी हुए, हमें पता भी लगा। तो बाद में आ, आ, ये जो आ, नेपाल की जो पार्टियां हैं, जो मोटो मशाल बोलते हैं, ठीक है ना, कम्युनिस्ट पार्टी मशाल, हाँ, तो उसमें हम आबद्ध हुआ हुआ था पहले पहले से हम आबद्ध हुआ था।
यहाँ का नेपाल कम्युनिस्ट। हम्म।
तो उधर से कुछ हमें हाँ हाँ वो उनको देखा हमने, गोरखपुर में देखा पहले, है ना, गोरखपुर में देखा।
जो प्रचंड से पहली मुलाकात आपकी थी, आपने देखा शायद केवल लखनऊ में, गोरखपुर में।
उस टाइम विस्तारित बैठक रा, राष्ट्रीय सम्मेलन थी उस टाइम, उनको सेंट्रल कमेटी के मेंबर थे, युवा थे उस टाइम हमने देखा।
हम्म।
तो उनकी जो प्रस्तुति है, हाँ, वो, वो, वो बहुत, हाँ हाँ बहुत जोरदार है ना, बहुत अच्छा था।
उम्दा थी।
तो उन्होंने जो राजनीतिक प्रतिवेदन है वहाँ पर जो डिस्कस हुआ उससे हमारी जो चेतना थी, हमारी जो स्तर थी, उसमें वृद्धि होने के लिए उसको सहायक सिद्ध हुआ।